Hello everyone, welcome back to VIP topper classes. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे गोपाल सिंह नेपाली जी का कवि परिचय। गोपाल सिंह नेपाली जी की आपको हर क्लास में नाइन्थ से ट्वेल्थ में आपको एक कविता ज़रूर मिल जाएगी, इसीलिए यह आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यदि आप एग्ज़ाम्स में टॉप करना चाहते हैं, सबसे अच्छे नंबर लेकर आना चाहते हैं, तो आपको हर कवि का कवि परिचय एक बार अच्छे से ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गोपाल सिंह नेपाली जी का कवि परिचय किस तरीके से लिखें। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कवि। तो हमारे कवि का नाम है गोपाल सिंह नेपाली जी। रचनाएं हो जाएगा, हम इनकी चार रचनाएं पढ़ लेते हैं क्योंकि बहुत इजी हैं। वैसे तो एग्ज़ाम में आपको दो रचनाएं लिखने को ही आती हैं, पर आप चार पढ़ लें क्योंकि बहुत इजी हैं। सावन, आंचल, पंछी नवीन। यदि आप अपना फ्रेंड सर्कल देखें तो आपको इन चारों नाम में से कई नाम आपको मिल जाएंगे, इसलिए इनकी रचनाएं जो हैं बहुत इजी कहला जाती हैं। ठीक है, और ये ऑप्शनल में भी पूछा जाता है कि सावन, आंचल या कुछ भी आपसे पूछ सकता है कि ये किसकी रचनाएं हैं। ठीक है, चूँकि तीस नंबर के ऑप्शनल आते हैं तो आप लोग ध्यान रखिए कि ऑप्शनल के लिए अच्छे से तैयारी करें। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे भाव पक्ष। तो इनके भाव पक्ष में हम फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे देश प्रेम। चूँकि अगर आप भाव पक्ष इस तरीके से लिखते हैं पॉइंट वाइज तो आपको एग्ज़ाम में बहुत अच्छे नंबर मिलने के चांस हो जाते हैं, क्योंकि एग्जामिनर को आपकी कॉपी सबसे हटकर दिखाई देती है। ठीक है, तो इसमें आप फर्स्ट पॉइंट देश प्रेम डालकर लिखेंगे। गोपाल सिंह नेपाली ने अपनी कविताओं में देश प्रेम पर ही मुख्य जोर दिया है। इन्होंने अपनी कविताओं में राष्ट्रीय चेतना के साथ साथ मानवीय जीवन की अनुभूतियों का प्रभावशाली वर्णन किया है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट होगा सहृदयता और भावुकता। तो भाई बहन कविता में भाई बहन के देश प्रेम को राष्ट्रीय प्रेम के रूप में प्रदर्शित कर दिया गया है। हृदय के भाव राष्ट्र प्रेम को समर्पित हैं। ठीक है, तो ये हो गया सहृदयता और भावुकता। और थर्ड पॉइंट आप लिख देंगे उत्कृष्ट रस योजना। तो गोपाल सिंह नेपाली की कविताएं देशभक्ति पर आधारित होने के कारण वीर रस को इंगित करती हैं। ठीक है, इसके बाद हम लिखेंगे कला पक्ष। क्योंकि जब भी हम कवि का परिचय लिखते हैं तो भाव पक्ष और कला पक्ष लिखते हैं। जब हम लेखकों का परिचय लिखते हैं तो उसमें भाषा और शैली लिखी जाती है। तो कला पक्ष में हम लिखेंगे कि भाषा कैसी है। ठीक है, तो इसमें हम फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे भाषा। तो गोपाल सिंह नेपाली की भाषा साहित्यिक होने के साथ साथ व्यवहारिक है। इनके द्वारा प्रयुक्त भाषा सरल, सहज एवं प्रभावशाली है। आप ये पॉइंट को अच्छे से याद कर सकते हैं कि किसी भी कवि के में आप लिख सकते हैं, यदि आपको याद नहीं आता है कुछ तो उनके कला पक्ष में आप लिख सकते हैं कि इनकी भाषा सरल, सहज एवं प्रभावशाली है। ठीक है, सेकंड पॉइंट आप लिखेंगे अलंकार विधान। तो आपकी अलंकार योजना स्वाभाविक है, अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का सुंदर प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया कला पक्ष। अब हम लास्ट पॉइंट लिखेंगे, चूँकि हमेशा लिखा जाता है साहित्य में स्थान। तो लास्ट पॉइंट साहित्य में स्थान में हम लिखेंगे कि नेपाली जी की रचनाओं में राष्ट्र प्रेम उत्कृष्ट है। नेपाली जी की गणना विशिष्ट राष्ट्रीय कवियों में की जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये कवि परिचय कंप्लीट होता है। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप यहाँ तक हमारा वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ अगर आप यहाँ तक वीडियो देख चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दें, क्योंकि हमारा भी जो मनोबल है केवल आप लोगों के सपोर्ट पर ही निर्भर है। अगर आप लोग लाइक सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हमारा जो मनोबल है वो कम होता जाता है। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।